हलो बच्चों नमास्कार अब सभी बच्चों को स्वागत हैं आज हम आपको बताएंगे साइंस के बारे में call को हम दिया बार को और यह जिव जनन कैसे करते हैं इसके प्रशनुत्तर गोविकल्पी पूरा इन्सीर्टी प्रशनुतर दिये गए हैं और कुछ अलग से इंपोर्टेंट प्रशन चाटे भी साइज में मिल जाएंगे आपको क्योंकि कोरोना के चक्तर से समय हमारे माननीय सीन सामने कहा है क्यों पारिकर और बाकिया को यो जो वीडियो सारे समझ्ग के और सारे चैप्राइब के वीडियो आपको उपलग साथ होगी जो चीज नहीं है तो आप कमेंट्स के बाद हमसे पता सकते हैं जो समझ में नहीं आ रहा है चलिए देखते हूं क्या है आज कО सब्सॉट्ट का आज है है चाररा पसंदी होते हैं तो किसमें पाए जाता है है हाइडस हुअ है कि आलते हैं और परस्ने में लिंगूंडों होता है पुरुष में उस्तों पाए आधा ग्या आगरने मेंसे कौन मानों मानों के मादाननत्र का भाग नहीं है शुक्र वाहिकाय नार जननत्र के मादानत्र के प्रति में होते हैं क्या होते हैं पराकोस में बाहदाल अंडास है पराकण अंडा पराकोस सिदा सिदा हारा है पराकण अब हम आपको दो अंक वाले नहीं आतिला घुत्रिय प्रशनों के बारे में कुछ बताएंगे यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए और लाइक करें और ज्यादा ज्यादा अपने दोस्तों को सेर करें ताए कि मौसम में इस तरह के करोना फ लेंगि जनन की अंगों द्वारा होता है तो पुस्पीय पॉधों के नर जनन आंग क्या है पूंकेषर और मादा जनन्रांग है कि अंडऴ एक लिंगी पुसप में नर अथूआ मादा जननांग होते हैं जैसे कि खीरा और लौगी और उभै लिंगी पुसप में नर तन्हीं प्रकार के जननांग पाये जाते हैं जैसे सर्शो और मटर जीवों के Zynan के वि खंडन यम खंडन वि खंडन एवं खंडन वि विदिको उद्यर रड सहित इस पर्ष्ट की जिसमें साफ त पुछ रहा है विखंडन- खंडन यम भी हटा देना विखंडन क्या देखेंगे एक कोस्की जीऊं में केंदरक तथा कोसा द्रव्य अनेक भागों में विभाजित होकर अनेक संतति कोस्काओं का निर्मार करता है जैसे मलेरिया इसमें पूछ रहा है एक कोस्की है यानि जहां एक कोस्की जिव में गेंद्रक था कोसाद्रब अनेक भागों में विवाजित होता है और अनेक सारी कई सारी संतत कोस्काओं का निर्मार करता है वह क्या होता है विखंडन जैसे मलेरिया और परजीवी में सेवालों के तंतु अनेक भागों में तोटकर संतति पाधब बनाते हैं और खंडर के क्या मतलब है कोशिका सूत्री विभाजन द्वारा ये किसके द्वारों विभाजित होता है कोशिका सूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होकर दो संतती जीवों का निर्मार करता है उसमें बहुत सारी संतती जीवों का निर्मार करता है जैसे कि हाँ पे हमीबा है वहाँ पे मलेरिया बाहि निशेचन क्या है एक उधारण देकर समझाईए या एक उधारण दीजिए बाहि निशेचन में नर्व मादा अपने अपने यूगमक जल में एक ही स्थान पर और साथ साथ इस्खलित करते हैं जैसे कि निशेचन जल में होता है और निशेचन के फ़ल सुरू बना जो यूगमक जल में निशेचन के बाद जो बनता है यूगमक जाइगोड वो संतत्त जीव बनाता है जैसे मिल्हक हाईटर आदि में परागण पर टिपड़ी लिए परागण क्या है परागण किसे कहते हैं या परागण पर टिपड़ी लिए या कितने प्रकार क्यों होते हैं कई सारे प्रशणात आएंगे एक पुष्प के परागंड के उसी जाती के पुष्प के वर्थिकागर पर पहुँचने की क्रिया जो होती है वर्य क्या कहलाती है परागंड यह एक आवस्चा क्रिया है इसके के आभाव में बेचका निरवान नहीं होता है पुश्प करता है अंडब के अंडासे से प्षल और वीजाण से बीज बनते हैं पराग उसके अनुपरस्त काट कर नामांकी चित्र बनाईए ये पराग को उसके नामांकी चित्र बनाईए चित्र है आप देख सकते हैं इसमें अभी अब आपको बता रहे हैं इनका वर्डन कैसे हैं तेन के नाम दी है जी उपरी ये अकार बना हुआ है लाइनिंग साथ ये बाहत वचा है और जी अंदर एक छोटा सचिद्र टाइप में हैं ये क्या है सेंगवाहन बंडल और पराग कि वे सही चोटे-चोटे गोले आपको दिखाए दे रहे हैं अन्तहवित्ति वलेकोसा मधिस्तर यानि जो ये बीच की परत होती है मधिस्तर का मतलब क्या है बीच की परत है इनका वर्ड़न करताएंगे आगे वर्ड़न निसमें दो नमर का पूछ रहा है चित्रबस आपका में वायू परागण होता है कौन सा परागण होता है वायू परागण होता है और परागण अत्यधिक मात्रा में विकार होते हैं वायू की द्वारा परागण होता है जिसके करण परागण क्या होते हैं अत्यधिक मात्रा में विकार हो जाते हैं एक लिंगी पर परागन होता है जैसे पपीता मक्का में प्रूण कोस केंद्रक में गुर्शूत्र की संख्या कितनी होती है त्रे गुडित यानि थ्री एन त्रे गुडित होती है परागन का जनन केंद्रक विभाजित होकर कितने नर योगमग बनाता है जनन के इंद्राग विभाजित होकर दो नयुग मुख बनाता है कितने दो बनाता है जनसंख्या प्रदी से उत्पन होने वाली दो समस्याओं का उलेख कीजिए इन्दि जो जनसंख्या प्रदी बढ़ रही है उत्पन हो रही है उनसे क्या क्या समस्या होती है हमारे जिमन में यह हमारे देस में जनसख्य ब्रदी कि करण ख़ादि समागरी की समस्य उत्पन होगी हैं आप सरंफ प्रणनीं परियाप्थ होगा पिरोजगारी यानि जनसख्य बढ़एगी तो सही है कमेज़िए आवास क्रणने की समस्य होती है पॉधों में काईक जनन की दो विधियों का उदाराण सहये तो लेग कीजे हैले बिधी है भूमिगत तनी द्वारा पहले नमबर है भूमिगत तनी द्वारा आलू में कंध, अद्रक में प्रकंद, अरबी में घनकंद, तथा प्याज में सलक, कंद आदी दूसरा नमबर है पर्ड कलिकाओं द्वारा ब्रायो फिल्लम में पर्ड कलिका द्वारा अगला है अगर प्लेनेरिया अथ्वा हाइड्रा को कई टुकड़ों में कार दे तो इसका क्या प्लाम होगा इस क्रिया का वुर्लन किजिए पुर्डुद भावन पुना हुथादन हाइड्रा फ्लेनरिया है अन्यक टुकड़े काक देने पर प्रतिक भाग में ब्रधी sout Lauren है जैसे कि हाइड्रा के हम तीन बाकर देंगे एक प्राक्राट प्लेइरिया का भी निरबार कर लेते हैं। क्या कहते हैं , पुनृदवाण यांनि पुनाहा उत्पादन हो जाता है। अगले प्रशन है पुमंग तथा जयांग में अंतर बताई यानि पुमंग और जयांग में क्या अंतर है पुमंग पुष्प का नर्जनरांग है इसके पराकोस में लग विजाण या पराकण बनते हैं पुमंग की तीन भाग होते हैं कितने भाग होते हैं तीन पराकोस यानि प्रतिरच्छा निवन्तम से ड्रोंप ऐड़स का नाम पूछ रहा है जैसे तो हिंदी में इस प्रकार से भी आपलिक सकते हैं एकोर्ड इमेनो डिफ्रेंसे से डोब आगला प्रशन है अलेंगीक जनन के कोई दो प्रकार के नाम बताएए अलेंगीक जनन एसस्टवाल रिपॉडेक्शन में एक जियोधारी शंतति उत्पन करता है जो एक जुधारिये संतत्य तुपन करता है यह सरल्स रशनावाले प्राडियों द्वारा पादपों में होती हैं इसके निम्ने लिखित प्रकार हैं दिखंडर, मुकलन, बिजाणु जनन और पुन्रुद भावन बानो प्रिशल द्वारा स्रावित हर्मोंस का नाम लिखे एंडरोजन हर्मोंस है युगमक सल्लायन क्या है प्राडियों में नर युगमक, सुक्राणु तथा मादा युगमक अनके परस्पेंग मिलने से क्या बनता है युगमक सल्लायन कहते हैं काईद प्रवर्धन द्वारा उगाए जाने वाले दो पौधों के नाम बताईए आलू अर्वी अद्रग गन्ना गुलाब आदे यह क्या है काईद प्रवर्धन द्वारा एक भुट्टे के संकु से निकलने वाली चमकीली लंबी वर्तिकाओं को यदि प्रारम में कार दिया क्या है मादा पुस्पों का सम्मू इस्पैंडिक्स है जो हरे रंग के इस पेथों से गिरा रहता है इसमें वायू परागन होता है और शंकु की लंबी वर्तिकाओं को प्रारम में ही कार देने से परागन नहीं होता परागन के अभाव में निसेचन नहीं होता यही कारण ह कि संक में दाने नहीं बनते क्या होता है जब अंड का निसेचन नहीं होता है अंड का निसेचन नहीं की स्थिति में गर्भासा की मानसल एवं इस्पंजी अंतेः वित्ती धीरे-दीरे नश्ट हो जाती है और छातिग्रस्त उतक रक्तियम स्लेश में ओनी मार्ग से इनिस्कासित हो जाता है जिसे क्या कहते हैं रजुधर्म या रितुश्राव कहते हैं यह अवधी दो से आठ दिनों तक होती है पुण्रुध भावन पर टिपड़े लिखे या मुकलान पर टिपड़ी पुण्रुधभावन रिजनरेशन अभी हमने आपको उपर भी बताया है मुकलन जो पूछ रा था हाईडरल प्लेनेरिये में क्या होता है वह है पुर्णुत भवन में जीव को दो यदो से अधिक यानि कई भागों में काटने पर प्रतिक भाग छाते गर्ष्थ होने कर भाग भी तुबारा पुनह निर्बाण कर लेता है जाए से हाइडरा और प्लेनेरिया अगला है मुकलन हेडिंग अनकूल परिस्तियों में भी को सिकाएं विभाजित यम विभेदित होकर मुकूल बनाती हैं मुकूल प्रथक होकर यानि अलग होकर एक नय जीव बनाती हैं जैसे कि इस्ट इस्पैंज हाइडरा आधि में यह होता है दू निशेचन तथा त्रिक सल्यान किसे कहते हैं दू निशेचन यानि डबल फर्डिलाइजेशन सभी पोस्पैयुक्त पौध में दो बार निशेचन करिया होती है एक नर युगमाग तथा अनकूस का मिलकर युगुना जैनि जाइगोट बनाता है इससे सत्य निशेचन और निशेचन कके चीद invites ना धुडुवाले करते हैं युगमाग त्रियाँ में डूना एक केणराग 2 walks को निशीचित कहते है इससे बूह धिलिक पराख में डोरई निशेचन तथा त्रिक एक्सलेंस अंचाहिए और यह इस प्रगार साथ हुआ कई दो तीन प्रिश्ण दिये हुए हैं पूर्च सकता है जैसे कि 2019 भी अंसेट में आया हुआ भी था अगला है इसके वेडिंग हो जाए निसेजन फर्टिलाजेशन नर तथा मादा युगमकों के परस पर मिलने के क्रिया को क्या कहते हैं फर्टिलाजेशन कहते हैं और पुस्पी पात्पों में यह क्रिया बिजानवे इस थे प्रोड कोस की अंड कोस का तथा आगा नर युगमक के मिलने से होती है और ट्रिलाजेशन की क्रिया जिसंग की पुस्प में बताया गया इसे प्रकार से यह है पुस्प का चितर परागण का अंकुरण अगली हेडिंग इसे में होगी परागण दोरा वर्तिकागर पर पहुँचे परागण वर्तिकागर दोरा उत्पन मौली कमली युत मीठे पदार्थ को असूसित करते हैं जिससे क्या असूसित करके क्या बनाते हैं फूल बनाते हैं तथा बाई चोल अंकुर अंचिद्र से फट जाता है और अंतह चोल एक नलका की रूप में बढ़ने लगती है जिसे पराग नलका कहते हैं है थे चलिए और दीरे को साध्रब्र ड़ है और जनन ज्डर के इंद्रब्र परागि समय बाद क beverage नस्थ होते हैं और जनन के इंद्रब भीवाजीत हों दोनर यूबंगों का निर्माड करते हैं इसके तो प्रांथ फिन निसेचन यानि फर्टिलाजेशन क्या है परागनलका अंडासे में होती हुई अंदर की और वीजांड त्वारा व्रूण कोस के संपर्क में आती है और परागनलका के प्रवेश करते ही परागनलका का अगला सिर्फ भड़ जाता है अथवा गल जाता है और दोनों नर युगमक स्वतंत्र हुकर भूण कोस के अंडर कोस का से मिलकर युगमन जनी जाइगोड तथा दूतिय केंदरक से मिलकर भूण कोस केंदरक का निर्माण करते हैं इस क्रिया में दो नर युगमक एक साथ दो मादा युगमकों से मिलते हैं इसलिए से क्या कहते हैं दोरा निशेचन कहते हैं आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में और वीडियो को अंधे तक जरूर देखेगा